चलिए दोस्तों, हमारे पास जो है सो हाँ, पहला क्वेश्चन आ गया है। पैंतीस, तिरपन और पचासी की परमाणु संख्या के तत्व डैश हैं। पहला है हेलोजन, एल्काइन, कौन से ग्रुप के हैं ये कहना चाहिए, निष्क्रिय गैसें या हेलाइट। आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। आपका टाइम अप हो गया है और आंसर हो जाएगा हेलोजन। क्वेश्चन नंबर दो, डैश चौथे आवर्त और दूसरे समूह में मौजूद तत्व हैं। ऑप्शन नंबर ए हो गया एस्केडियम, ऑप्शन बी हो गया कैल्शियम, ऑप्शन नंबर सी हो गया मैग्नीशियम, ऑप्शन नंबर डी हो गया पोटेशियम। आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है, please answer in comment box. First time up हो गया आपका, आपका आंसर हो जाएगा कैल्शियम। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, नीचे दिए गए तत्वों में से डैश आकार में सबसे छोटा होता है। देखिए ए एल के पावर थ्री प्लस है, सी का है एन ए का जो पावर प्लस है, और ऑप्शन नंबर डी है एम जी का पावर टू प्लस है। टाइम आपका अप हो गया है और आपका आंसर है ए एल थ्री प्लस। अगला क्वेश्चन नंबर चार आपके पास है, प्रत्येक आवर्त के अंत में संयोजी सेल होता है। ऑप्शन नंबर ए आधा भरा हुआ हुआ, ऑप्शन नंबर बी अपूर्ण, ऑप्शन नंबर सी एकल अधिकृत, ऑप्शन नंबर डी पूर्ण रूप से भरा हुआ। और आपका आंसर हो जाएगा पूर्ण रूप से भरा हुआ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन आ, क्या है, निम्नलिखित में से कौन अशुद्ध धातु नहीं है, ये होना चाहिए यहाँ पे। थोड़ा सा लगता है मिसप्रिंट हो गया है, नहीं सॉरी, निम्नलिखित में से कौन अर्ध धातु नहीं है ये लिखा हुआ है। आपका ऑप्शन है क्लोरीन, आर्सेनिक, सिलिकॉन या नन ऑफ these. आपका टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा क्लोरीन। अगला क्वेश्चन, यौगिक का प्रयोग, तो यौगिक का जो प्रयोग है उसका जो है सो किस चीज़ में प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। यौगिक का प्रयोग सिद्ध सूत्र सी एच टू ओ है, इसकी वाष्प घनत्व नाइन्टी है। यौगिक का आणविक सूत्र है option number A C six H twelve O six, C six H ten O four, C six H ten O six और ऑप्शन नंबर डी हो गया C six H twelve O four. फटाफट बताइए यौगिक प्रयोग का जो है शुद्ध सूत्र लिखा हुआ ऊपर में, गलती से मिसप्रिंट हो गया, टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा C six H twelve O six. अगला क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके पास, ग्लिसरॉल का रासायनिक सूत्र क्या होता है ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए है C two H five O two, C three H seven O H, C three H five O H और ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा C three H eight O three. पाँच सेकंड के अंदर आपका आंसर आ जाना चाहिए। टाइम अप हो गया है, आपका आंसर हो जाएगा C three H ten O three.
अगला क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, पाँच से जो है आठ परसेंट एसिटिक एसिड को क्या कहा जाता है? सिरका कहा जाता है, इथेनॉल कहा जाता है, एस्टर कहा जाता है, या फिर ग्लासीय एसिड ग्लासीय एसिटिक एसिड कहा जाता है। टाइम आपका अप हो गया है और आपका आंसर है सिरका। अगला क्वेश्चन आपके पास क्वेश्चन नंबर नाइन है, फिनोप्थेलिन को सिरके में डालने पर गोल क्या हो जाता है? डैश हो जाता है, गुलाबी हो जाता है, या फिर नीला हो जाता है, या फिर लाल हो जाता है, या फिर रंगीन हो जाता है। क्या हो जाता है ये बताना है। पाँच सेकंड के अंदर आपको आंसर आ जाना चाहिए। आपका टाइम अप हो गया है, आंसर हो जाएगा रंगीन। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं। एक सरल लोलक के गोलक के मध्य बिंदु से महत्तम विस्थापन को क्या कहा जाता है ये बताना है। ऑप्शन नंबर ए है अर्धदोलन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा वृद्धि, ऑप्शन नंबर सी हो गया पूर्ण दोलन, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आयाम। आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है, आंसर दीजिए फटाफट कमेंट बॉक्स में। आपका टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा आयाम। अगला क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर इलेवन, यदि एक साधारण लोलक का धातु का बॉब लकड़ी के बॉब से बदल दिया जाए तब उसकी समयावधि क्या होगा? वैसा ही रहेगा यानी यथावत रहेगी, या फिर घट जाएगी, या फिर बढ़ जाएगी, या फिर पहले घटेगी फिर बढ़ेगी। पाँच सेकंड का टाइम है, फटाफट बताइए और आपका टाइम अप। आंसर हो जाएगा यथावत रहेगी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हमारे पास हमें अधिकतम पसीना तब आता है जब वायु का जो तापमान अधिक हो और वह शुष्क होता है, या फिर तापमान अधिक हो और वह आर्द्र हो, या फिर तापमान कम हो और वह आर्द्र हो। यहाँ पर देखिए मिसप्रिंट है क्वेश्चन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी में, या फिर क्वेश्चन नंबर डी है तापमान कम हो और वह शुष्क हो। टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा क्या? तापमान अधिक हो और वह आर्द्र हो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक मैकेनिक एक पीतल के प्लग को एक स्टील की प्लेट जिसके मध्य में एक छेद है में कसकर लगाना चाहता है। इसकी अच्छी पकड़ तब होगी जब किया गया हो स्टील की प्लेट की सूखे बर्फ से ठंडा किया जाए, या फिर पीतल का प्लग ठंडा हो और स्टील की प्लेट गर्म हो गई हो, प्लग और प्लेट दोनों को उच्च तापमान पर गर्म किया गया हो, या फिर पीतल का प्लग गर्म किया जाए और स्टील की प्लग को ठंडा किया जाए। चलिए बताइए फटाफट, आपका आंसर समाप्त हो गया है और आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौदह, ऊष्मा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। Option number A hydrometer, option number B हो जाएगा तापयुग्म, और ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वोल्टामीटर, या फिर हो जाएगा प्रकाश विद्युत मैन। यहाँ पर अगला आपका आंसर, आंसर बताइए क्या होगा। आंसर हो जाएगा तापयुग्म। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह है हमारे पास, ध्वनि संचरण के समय माध्यम में कणों के उच्च घनत्व का क्षेत्र कहलाता है। अपवर्तन या फिर प्रतिध्वनि या फिर कंपन या फिर संपीड़न। You have only five second to answer this question. Time up हो गया है और आपका आंसर है संपीड़न। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह है, जब किसी आ, जब प्रकाश किसी चमकीली सतह पर आपतित होता है तो डैश परावर्तन घटना घटित हो, घटित होती है, यानी कैसी होती है, अनियमित होती है या फिर विसरित होती है या फिर नियमित होती है या फिर समान होता है। आपका टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा नियमित होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, यदि किसी दर्पण की फोकस लंबाई प्लस पंद्रह है तो यह समतल दर्पण है या फिर अवतल दर्पण है या उत्तल दर्पण है या फिर option number D double lens है। कैसा है ये आपको बताना है। आंसर में टाइम आपका अप हो गया है और आपका आंसर हो जाएगा उत्तल दर्पण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। हाँ देखिए, हिस्टोरिया प्लांटेरियम पुस्तक के लेखक कौन है ये बताना है। आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है अरस्तु और ऑप्शन नंबर सेकंड है थियोफ्रेस्टस, थर्ड हो जाएगा हिपोक्रेटस और फोर्थ है Darwin. You have only five seconds to answer this question. Please answer in comment box fast. Your time up and answer is Theophrastus. Next question, question number nineteen, कीट संवर्धन क्या है? आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए कीटों के वृद्धि करने का विज्ञान, जंतुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान या फिर कीटों को मारने का विज्ञान। कीट संवर्धन क्या है ये बताना है। आपका टाइम अप हो गया है और आपका आंसर हो गया कीटों के वृद्धि करने का विज्ञान। और आपका लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, बायोसिस्टमैटिक्स का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन नंबर हो जाएगा व्यापक आकृति विज्ञान के तत्वों के आधार पर जीवों का वर्गीकरण या फिर साइट क्या है साइटोलॉजिकल विशेषताओं के आधार पर जीवों की पहचान और व्यवस्था। और ऑप्शन नंबर सी है जीव की विभिन्न वर्गीय को सीमित करना और उसके संबंध स्थापित करना। और ऑप्शन नंबर डी है अध्ययन के सभी क्षेत्रों के विभिन्न मानकों की समग्रता पर उनके विकासवादी इतिहास और उनके आ, क्या है साइकोलॉजी की स्थापना के आधार पर जीवों का वर्गीकरण।
आंसर बताइए। और इसका आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों, ये सेशन यहीं पे समाप्त होता है और अगर ये सेशन आपको पसंद आता है तो ज़रूर लाइक और शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। ये जो है सो एकदम ये आपको पढ़ना है ट्वेंटी क्वेश्चन, ये बहुत उपयोगी होगा हर एक एग्जाम के लिए, जहाँ तक ग्रुप डी हो जाएगा, ntpc हो जाएगा और यूपीएससी तक एग्जाम, हर एक एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपके लिए छांट रहे हैं और बना रहे हैं। इसको लाइक ज़रूर कर दें भाई साहब।